गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज की क्लास में अपन Threshold Reaction Energy के बारे में बात करेंगे। इसमें क्या होता है, जब कोई ऊर्जावान कण किसी स्थिर कण से टकराता है तो यह संभावना हो सकती है कि इस अभिक्रिया में कई कण उत्पन्न हो जाएँ। ठीक है, अतः टक्कर करने वाले कण की न्यूनतम ऊर्जा जिससे अभिक्रिया में शून्य गतिज ऊर्जा के कई कण उत्पन्न हो जाएँ, तो न्यूनतम ऊर्जा को अपन दहली ऊर्जा कहते हैं। इसको अपन ने जो मिनिमम एनर्जी रिक्वायर्ड है ये उत्पन्न करने के लिए को अपन Threshold Energy कहते हैं। मतलब जो उत्पन्न होने वाले कण हैं उनके काइनेटिक एनर्जी उस टाइम अपन जीरो मानेंगे। ठीक है, तो प्रयोगशाला निर्देश तंत्र में माना विराम द्रव्यमान m1 का एक ए है, एक पार्टिकल है जिसका रेस्ट मास ए है, जिसका संवेग p1 तथा एनर्जी उसकी E1 है। ओके, विराम द्रव्यमान m2 तथा ऊर्जा E2 के स्थिर कण B से टकराता है, जो सेकंड पार्टिकल B है उससे वो स्थिर अवस्था में मान के चल रहे हैं उसमें, और विराम द्रव्यमान m3 और m4 वाले दो कण क्रमशः C और D उत्पन्न होते हैं। ए से टकराता है, उसके बाद अपन को C और D दो दूसरे पार्टिकल मिलते हैं। ठीक है, तो A और B four momentum vector लिखते हैं, तो P1 mu is equal to कितना लिख सकते हैं, P1 और आयोटा E1 upon C, और P2 mu अपन लिख सकते हैं, जो सेकंड पार्टिकल ने रेस्ट में माना है, तो P2 mu equals to लिख सकते हैं zero and iota E2 upon C। ये आपकी इक्वेशन नंबर वन है, इन दोनों को मिला के ये इसमें ये ही है, ये शुरू में जब मोमेंटम लिखना यही ज़्यादा समझने का होता है, बाकी में फिर कैलकुलेशंस है। एनर्जी मोमेंट रिलेशन अपन ने है, E square is equal to P square C square plus M zero square C four, ये बेसिक डेफिनेशन है। उसको अगर यहाँ पे अप्लाई करें तो क्या आ जाएगा फर्स्ट पार्टिकल के लिए E one square is equal to P one square C square plus M one square C four, और सेकंड पार्टिकल जो कि रेस्ट में उसके लिए अपन क्या ले सकते हैं, E two square is equal to M two C four. Okay, तथा ए और बी कण का कुल मोमेंटम फोर वेक्टर कितना है, P mu equals to P one mu plus P two mu, अपन ऐसे भी ले सकते हैं, इनकी वैल्यूज लिखते हैं, P mu equals to P one iota E one upon C plus zero iota E two upon C, अपन ने लिख दिया इसको और सॉल्व किया। स्पेस पार्ट स्पेस पार्ट से जुड़ता है, टाइम पार्ट या एनर्जी पार्ट, एनर्जी पार्ट से जोड़ते हैं, इमेज भी आटा भी है साथ में इसमें, तो कितना आ जाएगा P mu equals to I P one comma iota E plus E two upon C, ये आपकी इक्वेशन नंबर तीन है।
अब हम इस प्रक्रिया को सी फ्रेम निर्देश तंत्र में देखते हैं, जहाँ सी निर्देश तंत्र के सापेक्ष टक्कर के पूर्व कणों का कुल संवेग शून्य होता है। अर्थात अपन क्या लिख सकते हैं, P one dash plus P two dash equals to zero. माना सी निर्देश तंत्र में विराम द्रव्यमान एम वन के कण एक संवेग पी वन डैश तथा ऊर्जा ई वन डैश है तथा विराम द्रव्यमान एम टू के कण बी का संवेग पी टू डैश तथा ऊर्जा उसकी ई टू डैश है। अपन ये मान के चल रहे हैं, सी, सी एम फ्रेम कह दो या सी फ्रेम कह दो, एक ही बात है। इनके मोमेंटम फोर वेक्टर लिख लेते हैं सी फ्रेम के अंदर। तो P one mu dash equals to कितना हो जाएगा, P one dash comma iota E one dash upon C and P two dash, P two mu dash कितना हो जाएगा momentum four vector, P two dash and comma iota E two dash upon C. तो सी निर्देश तंत्र में ए व बी कणों का कुल मोमेंटम फोर, फोर मोमेंटम कितना हो जाएगा, P dash equals to P one mu dash plus P two mu dash. Values रख दें तो अपन क्या ले सकते हैं, P one dash plus P two dash comma iota E dash plus U dash upon C. ये आपके इक्वेशन नंबर चार है। अब चूंकि P one dash plus P two dash तो जीरो के बराबर है, तो पी म्यू डैश कितना हो जाएगा, P mu dash equals to zero comma iota E one plus E two dash on C. और हम जानते हैं कि चतुर्मित संवेग के घटकों का योग सभी जड़त्वीय निर्देश तंत्रों में सदैव निश्चय रहता है तथा सी निर्देश तंत्र में एक जड़ भी एक जड़त्वीय निर्देश तंत्र है, इसलिए अपन क्या लिख सकते हैं, P mu dash equals to P mu या P mu square equals to P mu dash square. Equation number तीन और चार में से वैल्यू रख दें तो क्या लिख सकते हैं, P one square minus E one plus E two का whole square upon C square is equal to minus E one dash plus E two dash whole square upon C square. ये वैल्यूज रखने पर गया। तो सी निर्देश तंत्र में अभिक्रिया के पूर्व ए बी कणों की कुल ऊर्जा कितनी हो जाएगी, E dash equals to E one dash plus E two dash. Okay, इसको अपन क्या लिख सकते हैं, ब्रैकेट में E one plus E two इसका whole square minus P one square C square, और टोटल इसके ऊपर क्या आ जाएगा, रेस्ट टू पावर हाफ। और क्या लिख सकते हैं, ई डैश इक्वल्स टू, इसको अगर E one plus E two का स्क्वायर को ओपन कर दें तो E one square plus E two square plus two E one E two minus P one square C square और रेस्ट टू पावर हाफ, या अंडर रूट लिखें, एक ही बात है।
इक्वेशन नंबर दो अगर काम में लें तो अपन क्या ले सकते हैं, वैल्यूज अगर रखें अपन तो E dash is equal to bracket में M one square C four plus M two square C four plus two E one M two C square raise to power half. ये मान लीजिए इक्वेशन नंबर पाँच है। तो ऊर्जा संरक्षण के नियमानुसार यह ऊर्जा उत्पाद कणों की कुल ऊर्जा के बराबर होती है, ठीक है, होनी चाहिए। तो उत्पाद कणों की कुल ऊर्जा कितनी हो जाएगी, M three square plus T three plus M four C square plus T four is equal to E dash. Value रखें अपन इक्वेशन नंबर पाँच के अंदर तो क्या हो जाए होगा, M three C square plus T three plus M four C square plus T four equals to bracket में M one square C square M two M, of course ये यहाँ पर मिसप्रिंट है, एक इसको मैं ठीक कर देता हूँ थोड़ा सा, ये स्क्वायर की जगह पे यहाँ पर फोर आएगा, तो M one square C four plus M two square C four plus two E one M two C square raise to power half. ये मान लीजिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है। और यहाँ पर टी थ्री और टी फोर क्या है, जो उत्पाद कणों की गतिज ऊर्जा है। माना इस अभिक्रिया में न्यूनतम दहलीय ऊर्जा टी टी एच है, तो दहलीय ऊर्जा की परिभाषा के अनुसार आपतित कण की कुल ऊर्जा कितनी होगी, E one equals to M one C square plus T T H, ये होगी। ये Threshold Energy की डेफिनेशन है। जब उत्पाद कण की गतिज ऊर्जाएँ शून्य के बराबर हो, यानी कि जो प्रोडक्ट के अंदर आपको सी और डी पार्टिकल्स मिल रहे हैं उनकी जो काइनेटिक एनर्जी है वो जीरो है। ये दिया हुआ भी है इसमें, टी थ्री और टी फोर अपन ने जीरो कंसिडर किया है उस समय पर है ये। तो ई वन इक्वल्स टू क्या हो जाता है, M one C square plus T T H. तो इक्वेशन नंबर छह से अपन क्या लिख सकते हैं, M three square plus M four square equals to M one square four plus M two square C four plus two M one C square plus T T H into M two C square raise to power half.
या अपन क्या लिख सकते हैं और सोल्व करें तो M one plus M, sorry दोबारा M three plus M four whole square C square equals to bracket में M one plus M two का whole square C square plus two M two T T H. तो Threshold Energy या T T H equals to कितना आ जाएगा, C square upon two M two into M three plus M four minus M one minus M two into M three plus M four plus M one plus M two. यहां पर M three plus M four minus M one minus M two to क्या है, डेल्टा एम है। तो उत्पाद कणों तथा अभिक्रिया के पूर्व कणों के विराम द्रव्यमानों का अंतर है डेल्टा एम। इसे द्रव्यमान अधिक्य कहते हैं। इस अभिक्रिया तभी संभव है द्रव्यमान अधिक्य का मान धनात्मक हो, पॉजिटिव होना चाहिए। तो फाइनली अपन Threshold Energy के लिए क्या लिख सकते हैं result, T T equals to delta M into C square upon two M two into summation M J. J जो जितने भी पार्टिकल्स हैं आपके सारे गए, और एम टू क्या है, सेकंड पार्टिकल जो अपन ने रेस्ट में मान के चलते उसका रेस्ट मास है। तो इस प्रकार अपन Threshold Energy ऑफ रिएक्शन ज्ञात कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, इसके आगे अपन नेक्स्ट।